नमस्कार, मैं हूं आंचल और आप देख रहे हैं db live की स्पेशल रिपोर्ट। Rahul Gandhi ने साल 2024 में होने वाले Lok Sabha का आगाज कर दिया है। पांच राज्यों के चुनाव का समापन हुआ है और दूसरी तरफ Rahul Gandhi ने केरल जाकर नीति और रणनीति जो बनाई है उससे बीजेपी मुश्किल में फंसती हुई नजर आ रही है। चर्चाएं तो ये भी शुरू हो गई हैं कि अब Rahul Gandhi की नीतियों पर बीजेपी डरी हुई नजर आ रही है। बीजेपी खोज रही है कि इसका तोड़ आखिर क्या है। बीजेपी मुश्किल में फंसती हुई नजर आ रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पांच राज्यों के चुनाव में कहीं ना कहीं पीछे नजर आए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी अब सोच रही है कि कैसे Rahul Gandhi की इन रणनीतियों से पार पाया जाए। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि पांच राज्यों के चुनाव में कांग्रेस Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी ने कैसे बिसात बिछाई कि अब पूरी तरीके से बीजेपी फंस चुकी है और साल 2024 में क्या मुद्दे होंगे Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी ने तय कर दिया है। कांग्रेस ने इस बार मुद्दा तय कर दिया है और कहीं ना कहीं बीजेपी उसमें फंसती हुई नजर आ रही है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तोड़ निकालते हुए नजर आ रहे हैं। तो पांच राज्यों के चुनाव में आपने देखा, छत्तीसगढ़ हो, मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो या फिर तेलंगाना या मिजोरम हो, कांग्रेस मजबूती के साथ आगे बढ़ रही है। लगातार आंकड़े आपको बता रहे हैं कि क्या कुछ आंकड़े आ सकते हैं और किस प्रकार की वहां पर जो रणनीति और नीति कांग्रेस की तरफ से बनाई गई है और क्या राजनीतिक माहौल है, लगातार आप हमारे चैनल पर देख रहे हैं। तो पांच राज्यों का क्या हाल है ये आप सभी को पता है। अब आपको बताते हैं कि जैसे ही तेलंगाना का आखिरी चुनाव प्रचार का आखिरी दिन था, उसके दूसरे ही दिन Rahul Gandhi केरल पहुंच जाते हैं, अपने संसदीय क्षेत्र, और वहां पहुंचकर उन्होंने एक बड़ा बयान दिया कि जब भी मैं यहां पर आता हूं तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि मैं यहां काम करने के लिए आया हूं, बल्कि मुझे ऐसा लगता है कि यहां मैं अपने घर में आया हूं, अपने परिवार वाले लोगों से मिलने आया हूं। Rahul Gandhi का जनता से कनेक्शन जो बढ़ रहा है ये बीजेपी के लिए सरदर्दी बन रही है। कभी ऑटो वालों के साथ नजर आते हैं तो कभी वो सफाई कर्मियों से मिलने चले जाते हैं, तो कभी डिलीवरी बॉय से बैठकर बातचीत करते हैं, तो कभी स्कूल के छात्रों के साथ नजर आते हैं, तो कभी जो ऑफिस में काम कर रहे हैं लोग उनसे वो मिल जाते हैं। भारत जोड़ो यात्रा में तो तमाम लोगों से उन्होंने मुलाकात की ही। अभी अगर पिछली तस्वीरें देखें आप तो Rahul Gandhi लगातार जनता से अपने आप को कनेक्ट कर रहे हैं। कभी चाय की दुकान तो कभी पान की दुकान, लगातार Rahul Gandhi जनता को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हैं। यहां तक कि खबरें ये भी चल रही हैं, चर्चाएं ये भी चल रही हैं कि बीजेपी भी इस बात को मान रही है कि Rahul Gandhi की छवि जो है अब वो सुधर चुकी है। लगातार Rahul Gandhi बेहतर काम कर रहे हैं और जनता से जो उनका कनेक्शन बढ़ रहा है ये बड़ी मुश्किल बीजेपी के लिए खड़ा कर रहा है। Rahul Gandhi की जो नीतियां रणनीतियां हैं उसमें कहीं ना कहीं बीजेपी फंसती हुई नजर आ रही है।
जातीय जनगणना की जो बात Rahul Gandhi कर रहे हैं, अब उसमें बीजेपी जो है बुरी तरीके से फंस गई है। पहले तो बीजेपी ने विरोध करने का माहौल तो बनाया, लेकिन जब ये सोचा कि ये मुद्दा जो है ये अब बढ़ेगा और कहीं ना कहीं बीजेपी इस पर फंस जाएगी, तब उन्होंने ये कहा कि हम इसका विरोध नहीं करते हैं। नेता प्रवक्ता बीजेपी के ये कह रहे थे कि हम भी इसका समर्थन करते हैं, कुछ चीजों पर लेकर वो उसमें टिप्पणी कर रहे थे, सवाल खड़ा कर रहे थे कि अच्छे से जातीय जनगणना नहीं हुई है, बिहार में जो डाटा सामने आया उसको लेकर सवाल खड़ा कर रहे थे, लेकिन साफ तौर पर वो मनाही नहीं कर रहे हैं कि जातीय जनगणना नहीं होना चाहिए। कहीं ना कहीं Rahul Gandhi ने जो गुगली फेंकी है उसमें बीजेपी जो है वो बुरी तरीके से फंस चुकी है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसका तोड़ निकाल रहे हैं लेकिन नहीं निकाल पा रहे हैं। आपको याद होगा कि जातीय जनगणना की बात जब Rahul Gandhi की तरफ से की गई तो उस पर सवाल खड़े हुए और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद ये आकर कहा कि मेरे लिए बस एक ही जाति है, वो है गरीबी। जिसके बाद Rahul Gandhi ने इस पर कटाक्ष किया और कहा कि जब इनको इलेक्शन लड़ना होता है, जब इनको प्रधानमंत्री बनना होता है, जब चुनाव आते हैं तब ये कहते हैं कि मैं तो ओबीसी हूं, और अब ये ये बता रहे हैं कि मेरे लिए बस एक ही जाति, वो गरीबी है। उसके बाद Rahul Gandhi का जैसे ही ये बयान आता है उसके बाद अगर आप देखें तो खुद प्रधानमंत्री, खुद गृह मंत्री अमित शाह ये कहने पर मजबूर हो जाते हैं कि हम तेलंगाना में अगर जीते तो ओबीसी मुख्यमंत्री देंगे। अब आप सोचिए किस तरीके से Rahul Gandhi एक एक मुद्दे जो हैं वो खड़ा कर रहे हैं और उन मुद्दों में बीजेपी फंसती हुई जा रही है। इसके बाद जब Rahul Gandhi ने ये पूरा बयान दिया और लगातार बीजेपी जो है वो ओबीसी सीएम की बात कर रही है और कहीं ना कहीं जातीय जनगणना से मनाही भी नहीं कर रही है, उसके बाद जहां जहां पर बीजेपी की राज्यों में सरकार है वो गेंद जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पाले में डाल रहे हैं, केंद्र सरकार के पाले में डाल रहे हैं। केशव मौर्य जो है डिप्टी सीएम उत्तर प्रदेश के, उनका बयान आया, उन्होंने ये कहा कि जातीय जनगणना का हम विरोध नहीं करते, लेकिन ये केंद्र सरकार का मामला है, केंद्र सरकार जो है इस पर फैसला लेगी, वो कराएंगे, PM Modi कराएंगे। अनुप्रिया पटेल जो कि केंद्रीय मंत्री हैं, अनुप्रिया पटेल इनकी बीजेपी की सहयोगी पार्टी जो है उसकी अध्यक्ष भी हैं, वो ये कह रही हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो जातीय जनगणना कराएंगे। अब जहां जहां पर बीजेपी की सरकार है वो यही कह रहे हैं कि PM Modi कराएंगे। अब PM Modi ने फिर से तोड़ निकालने की कोशिश की है और उन्होंने कहा है एक जाति से बढ़कर कि सबसे बड़ी चार जातियां मेरे लिए हैं, वो हैं गरीब, युवा, महिला और किसान। गरीब, युवा, महिला, किसान, ये सबसे बड़ी चार जातियां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए हैं, उन्होंने ये कहा है। अब PM Modi एक जाति से चार जाति पर आ गए हैं। अब देखना होगा कि इसमें और कौन सी कौन सी जातियां जो हैं वो बढ़ती हैं, क्योंकि ये सबसे बड़ी चार जातियां हैं, PM Modi का ऐसा कहना है। लेकिन अगर आप देखें तो मुद्दे वही हैं जो Rahul Gandhi लगातार खड़ा करते आ रहे हैं। शिक्षा, स्वास्थ्य और तमाम जो किसान मजदूर की बात वो कर रहे हैं, आदिवासियों की बात कर रहे हैं, अब कहीं ना कहीं उन मुद्दों को लेकर ही बीजेपी भी आगे बढ़ रही है। अब इसके साथ ही अगर हम बात करें केरल पर आकर, तो केरल में जैसे ही Rahul Gandhi वहां पहुंचते हैं, हमने आपको बताया कि अपने घर आने की वो बात कर रहे हैं। इसके साथ ही एक दूसरा बयान उनकी तरफ से आता है कि सारे अस्पताल जो है वो पूरी तरीके से कॉरपोरेट मशीन के तौर पर काम कर रहे हैं और ये सही नहीं है। हमने राजस्थान में किया है, जो चिरंजीवी योजना जो उनकी है, जो लगातार राजस्थान में चुनाव का बड़ा मुद्दा जो है वो बनी रही। हमने अपने चैनल से दिखाया कि किस तरीके से पूरा माहौल जो है वो राजनीतिक माहौल वहां का बदल गया और लगातार इस स्वास्थ्य को लेकर चर्चाएं कांग्रेस की तरफ से होती रही हैं कि हमने 25 लाख का 50 लाख राजस्थान में कर दिया है, बाकी और भी राज्यों में अगर हमारी सरकार बनती है तो वहां पर भी इसी तरीके से करेंगे। यहां तक कि गारंटी जो कांग्रेस की तरफ से दी जा रही है उसमें भी इसे सम्मिलित किया गया है। अब Rahul Gandhi ने वहां पर एक हॉस्पिटल में पहुंचकर केरल के ये तो बयान दिया कि सारे अस्पताल जो है पूरी तरीके से कॉर्पोरेट मशीन के तौर पर काम कर रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने आगे भी बहुत सारी बातें कही हैं। तो सबसे पहले आपको 30 सेकंड की एक बाइट Rahul Gandhi की सुनाते हैं और उसके बाद आपको बताते हैं कि क्या कुछ वहां पर उन्होंने कहा, क्योंकि बाइट जो है वो इंग्लिश में है, हम आपको बताएंगे हिंदी में कि क्या कुछ Rahul Gandhi ने वहां पर कहा था और इसके मायने क्या हैं।
It's an honor for me to inaugurate the new diagnostics block of this hospital. I hope many, many people benefit from this hospital, are able to cure themselves, are able to take benefit and advantage of, of this hospital. Uh, I travel around India quite a lot and I notice that the biggest victims of medical tragedies are poor people.
तो सुना आपने Rahul Gandhi को। Rahul Gandhi हॉस्पिटल में पहुंचकर ये कह रहे हैं कि सारे हॉस्पिटल जो हैं वो पूरी तरीके से कॉर्पोरेट मशीन के तौर पर काम कर रहे हैं और राष्ट्रीय स्तर पर हमें स्वास्थ्य सेवाओं के बारे में अलग सोच विकसित करने की जरूरत है। राष्ट्रीय स्तर पर अब जो यहां पर Rahul Gandhi ने कहा, आप सोचिए। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अगर 2024 में मेरी सरकार आती है तो फिर मैं वही काम जो राजस्थान में हमने किया है वही काम पूरे देश में करूंगा और स्वास्थ्य जो है एक बड़ा मुद्दा 2024 के लिए बनने जा रहा है। शिक्षा, स्वास्थ्य, बेरोजगारी और जातीय जनगणना जो मुद्दे कांग्रेस के तरफ से दिए गए, जो Rahul Gandhi जिन बातों की चर्चा लगातार अपने संबोधन में, अपने बयानों में करते आए, अब वही बड़ा मुद्दा बनने जा रहा है। तो आगाज 2024 का Rahul Gandhi ने कर दिया है और बताया तो ये भी जा रहा है कि बीजेपी अब कई सारे यात्राओं को निकाल सकती, कई सारी यात्राएं बीजेपी की तरफ से निकाली जा सकती हैं Rahul Gandhi की नीति रणनीति को देखते हुए, क्योंकि Rahul Gandhi थमने वाले नहीं हैं। आप देखें, भारत जोड़ो यात्रा के बाद से ही लगातार Rahul Gandhi जनता से मिल रहे हैं, लगातार राज्यों में बेहतरी की कोशिश कर रहे हैं। पांच राज्यों का चुनाव खत्म होता है, चुनाव प्रचार तेलंगाना का खत्म होता है, दूसरे दिन केरल पहुंचते हैं। और बताया यह भी जा रहा है कि Rahul Gandhi की पूर्वी एशिया में कई देशों में बैठकें हैं और वहां से आने के बाद फिर से Rahul Gandhi कोई बड़ा अनाउंसमेंट कर सकते हैं और जनता से जो एक निचले तबके के लोग हैं उनसे वो मिल सकते हैं और कई बड़ी सभाएं जो हैं Rahul Gandhi की हो सकती हैं। तो 2024 का आगाज Rahul Gandhi की तरफ से कर दिया गया है। मुद्दे जो Rahul Gandhi की तरफ से दिए गए हैं अब उसमें बीजेपी फंस रही है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तोड़ नहीं मिल रहा है। एक जाति से चार जाति पर आए हैं और अभी भी जो है मामला सुलटता हुआ नजर नहीं आ रहा है। जो ये कहा जा रहा था कि 2024 में मोदी के लिए बेहद आसान है प्रधानमंत्री बन जाना, तीसरी बार भी प्रधानमंत्री मोदी बन जाएंगे, अब राह जो है वो मुश्किल नजर आ रही है। कैसे बीजेपी पार पाएगी, कैसे बीजेपी तोड़ निकालेगी, ये देखना दिलचस्प होगा। साल 2024 में Lok Sabha चुनाव जो है वो बेहद रोमांचक होने वाला है।